नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, Securities Appellate Tribunal ने Future Retail के Chairperson Kishore Biyani और कुछ दूसरे Promoters के ऊपर Securities Market से रिस्ट्रिक्शंस लगाने के Market Regulator SEBI के ऑर्डर पर रोक लगा दी है। एसएटी ने Future Group के Promoters को इंटरिम सोल्यूशन के तहत 11 करोड़ रुपए जमा कराने को कहा है। आपको बता दें कि Market Regulator SEBI ने बियानी और दूसरे Promoters के ऊपर Securities Market में हिस्सा लेने पर एक साल के लिए रोक लगा दी थी। इसके अलावा SEBI ने Kishore Biyani, अनिल बियानी और फ्यूचर कॉर्पोरेट रिसोर्सेज पर एक एक करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई थी। उन्हें गलत तरीके से कमाए 17.78 करोड़ रुपीस के प्रॉफिट को जमा करने को भी कहा गया था। नेक्स्ट अपडेट है, Brookfield India Real Estate Investment Trust का शेयर आज NSE पर 275 रुपीस के इशू प्राइस के कंपैरिजन में 2% से ज्यादा के premium के साथ 281.7 रुपीस पर लिस्ट हुआ। इसके अलावा बीएसई पर शेयर लगभग इशू प्राइस के बराबर यानी 275.05 रुपीस पर लिस्ट हुआ। Brookfield India Real Estate Investment Trust के IPO को इस महीने की शुरुआत में 8 टाइम्स ज्यादा सब्सक्राइब किया गया था। ब्रुकफील्ड इंडिया आरईआईटी के 3800 करोड़ रुपीस के IPO का प्राइस बैंड 274 टू 275 रुपीस था। ब्रुकफील्ड आरईआईटी भारत में तीसरा लिस्टेड ट्रस्ट बन गया है। नेक्स्ट अपडेट है, Agro-Chemical बनाने वाली कंपनी Heranba Industries Market में IPO लेकर आने वाली है। ये IPO 23 फरवरी को खुलकर 25 फरवरी को बंद होगा। इस IPO का प्राइस बैंड 626 टू 627 रुपीस पर शेयर तय किया गया है। इस इशू के जरिए कंपनी की 625 करोड़ रुपीस कलेक्ट करने की प्लानिंग है। इस इशू का लॉट साइज 23 शेयर्स और उसके मल्टीपल्स में है। इस IPO में 60 करोड़ रुपीस का फ्रेश इशू होगा। वहीं Promoters की तरफ से 90.15 लाख शेयर्स का ऑफर फॉर सेल रखा जाएगा। कंपनी इस इशू से मिले पैसे का यूज अपनी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने में करेगी। Heranba Industries गुजरात स्थित कंपनी है जो फसल सुरक्षा के काम आने वाले इंसेक्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स और हर्बिसाइड्स बनाती है। कंपनी ने फाइनेंशियल ईयर 2020 में Latin America, Middle East, Africa, Asia और साउथ ईस्ट एशिया के 60 से ज्यादा देशों को एक्सपोर्ट किया है। नेक्स्ट अपडेट है, Power Transmission and Distribution sector की कंपनी GE T&D India Limited ने Mahesh Palashkhar को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का चेयरमैन अपॉइंट करने का अनाउंसमेंट किया है। उनकी अपॉइंटमेंट 1 मार्च 2021 से इफेक्टिव होगी। कंपनी के अकॉर्डिंग पलशिखर विशाल के वांचू की जगह लेंगे। वांचू जीई से रिटायर होने के बाद किसी दूसरी कंपनी से जुड़े हैं। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने जीई ग्रिड सॉल्यूशंस के global chief commercial officer Emmanuel Bartolini को भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल किया है। कंपनी के अकॉर्डिंग जीई ग्रुप में रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ने के चलते एक होल टाइम डायरेक्टर नागेश तिलवानी ने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से इस्तीफा दिया है। नेक्स्ट अपडेट है, retail stores चलाने वाली Future Group का कहना है कि American e-commerce company Amazon ने Reliance Industries को बिजनेस बेचने के उसके agreement के अगेंस्ट उससे 4 करोड़ डॉलर का कॉम्पनसेशन मांगा था। Amazon ने Future Group की तरफ से सिंगापुर के आर्बिट्रेटर्स फोरम पर किए गए इस दावे को गलत और मिसलीडिंग बताया है।
Kishore Biyani के लीडरशिप वाले Future Group ने सिंगापुर के इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर की सिंगल बेंच में कहा है कि Amazon ने Reliance Industries के साथ उसके एग्रीमेंट पर फोन से हुई बातचीत में चार करोड़ डॉलर यानी 290 करोड़ रुपीस की डिमांड की थी। Future Group ने यह भी कहा कि अमेरिकन कंपनी Amazon को 24,713 करोड़ रुपीस के फ्यूचर रिलायंस इंडस्ट्री डील के बारे में सब कुछ पता था, लेकिन Amazon के अकॉर्डिंग Future Group का ये दावा गलत और मिसलीडिंग है। नेक्स्ट अपडेट है, Honda Motorcycle and Scooter India ने आज अपनी नई racer bike Honda CB three fifty RS Scrambler को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च कर दिया है। इस बाइक का प्राइस 1.96 लाख रुपीस फिक्स किया गया है। C B three fifty R S के लिए बुकिंग सभी होंडा बिग विंग शोरूम से करा सकते हैं। वहीं इसकी डिलीवरी मार्च के स्टार्टिंग में शुरू हो जाएगी। नई Honda C B three fifty R S को पावर देने के लिए 348.6 CC single cylinder air cooled engine का इस्तेमाल किया है, जो हाइनेस CB350 को भी पावर देता है। नेक्स्ट अपडेट है, रेलटेल कॉर्पोरेशन का IPO आज यानी 16 फरवरी से सब्सक्रिप्शन के लिए ओपन हो चुका है और 18 फरवरी को क्लोज होगा। इसमें सरकार अपनी 27 परसेंट हिस्सेदारी यानी 8.7 करोड़ शेयर्स बेच रही है। हालांकि इस इशू से कलेक्ट किया गया फंड कंपनी को नहीं मिलेगा, ये फंड सरकार के पास जाएगा। रेलटेल कॉर्पोरेशन सरकार की मिनी रत्न कंपनी है। आपको बता दें कि रेलटेल की 66 परसेंट इनकम टेलीकॉम सेक्टर से आती है, जबकि इनकम का बाकी हिस्सा रेलवे और दूसरे प्रोजेक्ट से आता है। नेक्स्ट अपडेट है, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने बजट में अनाउंस किया था कि चार सरकारी बैंक्स का प्राइवेटाइजेशन किया जाएगा। अब खबर है कि सरकार ने इन बैंक्स के नाम शॉर्टलिस्ट कर लिए हैं। सरकार अपनी इनकम बढ़ाने के लिए इन बैंक्स में अपनी हिस्सेदारी बेच रही है। खबर के अकॉर्डिंग जिन चार बैंक्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है उनमें Bank of Maharashtra, Bank of India, Indian Overseas Bank और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का नाम शामिल है। जिन चार बैंक्स को सेलेक्ट किया गया है उनमें से दो का प्राइवेटाइजेशन फिस्कल ईयर 2021-22 में कर दिया जाएगा। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। Finnovations डॉट कॉम पर यह हमारा लास्ट ऑफर है। पाएं 30% ऑफ हमारे सभी कोर्सेज पर। अभी बुक करने पर आपको मिल सकता है फिनोवेशंस गुडीज जीतने का मौका। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.